Hello friend, मेरा नाम है दीपक और मैं स्वागत करता हूं आपको इस यूट्यूब चैनल Technical Deepak में एक नए वीडियो के साथ। आज के वीडियो में हम यह बात करने वाले हैं कि आप अपने मोबाइल के Home Screen पर अपना Internet Speed कैसे देख सकते हैं या अपना Internet Speed कैसे चेक कर सकते हैं। आज का वीडियो खासकर उन लोगों के लिए होने वाला है जिनके मोबाइल के सेटिंग में Internet Speed का कोई ऑप्शन नहीं दिया हुआ है। अगर आपके मोबाइल के सेटिंग में Internet Speed का ऑप्शन दिया हुआ है तब आप वहां से जाके इनेबल कर सकते हैं, लेकिन अगर आपके मोबाइल के सेटिंग में Internet Speed का कोई ऑप्शन नहीं दिया हुआ है तब आप इस वीडियो को लास्ट तक देखें। उसके बाद आप भी आप अपने मोबाइल के Home Screen पर अपना Internet Speed देख सकते हैं या अपना Internet Speed चेक कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर पहली बार हमारे चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैं अपने मोबाइल के Home Screen पर आ गया हूं। अभी आप मेरे मोबाइल के Home Screen के ऊपर में देखेंगे तो कहीं भी कोई Internet Speed नहीं दिखा रहा है। आपको अपने मोबाइल के Home Screen पर अपना Internet Speed देखने के लिए एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी, जिसके हेल्प से आप अपना Internet Speed अपने मोबाइल के Home Screen पर देख सकते हैं। तो सिंपली आपको अपने मोबाइल का प्ले स्टोर खोल लेना है। प्ले स्टोर खोलने के बाद सर्च करना है इंटरनेट स्पीड मीटर। जैसा कि आप देख सकते हैं कि सर्च लिस्ट में आ गया है। सिंपली आपको इंटरनेट स्पीड मीटर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि zero point nine five M B मतलब एक एम बी से भी कम का यह एप्लीकेशन है। इधर आप देखेंगे तो पचास मिलियन प्लस लोगों ने डाउनलोड कर रखा है। इससे आप समझ सकते हैं कि ये एप्लीकेशन अच्छा होगा। तो सिंपली इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। देख सकते हैं कि इंस्टॉल होने लगा है। थोड़ा सा यहाँ पे वेट कर लेते हैं। अब आप देख सकते हैं कि यह इंस्टॉल हो गया है। अभी भी आप मेरे मोबाइल के ऊपर में देखेंगे तो कहीं भी कोई Internet Speed नहीं दिखा रहा है, लेकिन जैसे ही मैं इसको ओपन करूँगा आप ऊपर में देखेंगे कि आप मेरा Internet Speed दिखाने लगा है। तो चलिए इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आप अपना पूरा हिस्ट्री देख सकते हैं कि आप किस दिन कितना डेटा यूज करते हैं, और ऊपर में आप देखेंगे तो मेरा Internet Speed भी दिखाने लगा है। यहाँ पे आप फर्स्ट कॉलम में देखेंगे तो लिखा हुआ है डेट, मतलब आप किस दिन कितना डेटा यूज करते हैं उसका हिस्ट्री आप यहाँ पे देख सकते हैं। सेकेंड कॉलम में लिखा हुआ है मोबाइल, मतलब आप अपने मोबाइल में प्रत्येक दिन कितना डेटा यूज करते हैं उसका हिस्ट्री आप यहाँ पे देख सकते हैं। थर्ड कॉलम में देखेंगे तो लिखा हुआ है वाईफाई, अगर आप वाईफाई से डेटा यूज़ करते हैं तो उसका प्रत्येक दिन का हिस्ट्री आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद लास्ट कॉलम में देखेंगे तो लिखा हुआ है टोटल, मतलब अपने मोबाइल और वाईफाई दोनों से कितना डेटा यूज़ करते हैं उसका हिस्ट्री आप यहाँ पे देख सकते हैं। नीचे स्क्रॉल करके जाएंगे तो सबसे नीचे देखेंगे तो लिखा हुआ है लास्ट सेवन डेज, मतलब आपने पिछले सात दिनों में कितना डेटा यूज किया है उसका हिस्ट्री आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके नीचे में देखेंगे तो लिखा हुआ है लास्ट थर्टी डेज, मतलब आपने पिछले तीस दिनों में कितना डेटा यूज किया है उसका हिस्ट्री आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद नीचे में देखेंगे तो लिखा हुआ है दिस मंथ, मतलब आपने इस महीने में कितना डेटा यूज किया है उसका हिस्ट्री आप यहाँ पे देख सकते हैं।
ऊपर में थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे आप सबसे लास्ट वाले ऑप्शन में देखेंगे तो लिखा हुआ स्टॉप एंड एग्जिट। अगर आप चाहते हैं कि आपका इंटरनेट स्पीड Home Screen पर नहीं दिखावे तो सिंपली आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करके अपना इंटरनेट स्पीड स्टॉप कर देना है। उसके बाद सेकंड वाले ऑप्शन में देखेंगे तो लिखा हुआ है रीसेट स्टेटस। अगर आप अपना हिस्ट्री डिलीट करना चाहते हैं तो सिंपली आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करके अपना हिस्ट्री डिलीट कर सकते हैं। उसके बाद ऊपर में देखेंगे तो लिखा हुआ प्रेफरेंसेस, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आप इसके सेटिंग में आ जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे तो फर्स्ट में लिखा हुआ हाइड लॉक स्क्रीन नोटिफिकेशन, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपका जो लॉक स्क्रीन है वहाँ से इसका नोटिफिकेशन हट जाएगा, मतलब कि लॉक स्क्रीन पे आपका इंटरनेट स्पीड नहीं दिखेगा। यहाँ पे आप अपने हिसाब से अपना सेटिंग कर सकते हैं।
तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि अब आप भी अपने मोबाइल के Home Screen पर अपना इंटरनेट स्पीड चेक कर सकते हैं। जानकारी के लिए बता दूं तो मैं कोई भी इस चैनल पर फेक वीडियो नहीं बनाता हूं। मैं जो भी वीडियो बनाता हूं पहले इसको यूज करके देखता हूं, वो सही लगता है तब भी आपको रिकमेंड करता हूं। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर हमें सपोर्ट करें और कमेंट में अपना फीडबैक ज़रूर दें, जिससे कि हम आपके लिए अच्छे से अच्छे कंटेंट ला सकें। तो दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए जानकारी के साथ।